दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कंप्यूटर सीखने के बाद डेटा एंट्री की जॉब करना चाहते हैं। तो ये वीडियो मैं उन्हीं लोगों के लिए बना रहा हूं जो लोग कंप्यूटर सीखने के बाद डेटा एंट्री की जॉब करना चाहते हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को डेटा एंट्री करने का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ। और ये जो तरीका है ना, इसी तरीके से डेटा एंट्री में एक्सपर्ट लोग भी डेटा एंट्री का काम करते हैं। और इस वीडियो के अंदर डेटा एंट्री करके भी दिखाने वाला हूं। यकीन मानिए, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो आप डेटा एंट्री का काम आसानी से कर सकते हो। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने आपको कुछ ऐसे टिप्स बताए हैं जो आपको डेटा एंट्री में एक्सपर्ट बना देंगे। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक का जरूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं GulabGuru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने जो है Excel को ओपन कर लिया है और इसी के अंदर मैं आपको डेटा एंट्री करने का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ। स्टेप बाय स्टेप करके हम लोग सारी चीज़ों को सीखेंगे। लेकिन दोस्तों, Excel में डेटा एंट्री करने से पहले हमें ये समझना होगा कि डेटा एंट्री होती क्या है। तो देखिए, डेटा एंट्री का सीधा सा मतलब यह है, अगर एक शब्दों में कहा जाए तो डेटा को एंटर करना, यानी जो भी आपके पास डेटा है, जो भी सूचनाएं हैं, वो आपके कॉलेज की हो सकती है, आपके स्टूडेंट की हो सकती है, आपके ऑफिस की हो सकती है। बहुत सारी सूचनाएं होती हैं, बहुत सारे डेटा होते हैं, उनको आपको Excel के अंदर डिजिटल रूप में एंटर करना होता है, सेव करना होता है। आप किसी भी ऑफिस में जब काम करने जाओगे तो वहां पर आपको जो है हार्ड कॉपी में डेटा मिल जाएगा या फिर पीडीएफ के रूप में भी डेटा मिल सकता है। वैसे तो ज़्यादातर जो है हार्ड कॉपी में मिलता है, यानी आपको एक फाइल मिल जाएगी और उसी फाइल में से आपको डेटा को देख देख के एंटर करना होता है। बस डेटा एंट्री का काम अच्छे तरीके से सीखने के लिए हमें कुछ चीज़ों का ध्यान देना होता है कि कितना जल्दी से जल्दी और अच्छे तरीके से हम अपने डेटा को एंटर कर पाएँ। वही तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ कि बहुत ही आसान तरीका है और ये सबसे प्रोफेशनल तरीका है Excel में डेटा एंट्री करने का। तो यहाँ से हमने ये जाना कि डेटा एंट्री आखिर होती क्या है। चलिए अब जो है मैं आपको डेटा एंट्री करके दिखा देता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो हमको ऊपर वाली एक रो को ब्लैंक छोड़ देना है और इसके अंदर कुछ हेडिंग बनानी है। हेडिंग जो मैं बना रहा हूँ वही सेम हेडिंग अभी के टाइम में आपको बनानी है। वैसे जब आप किसी ऑफिस में या फिर कहीं पर भी जो है डेटा एंट्री का काम करने जाओगे तो ये जो हेडिंग होती है ना, ये आपको खुद ब खुद जो है हार्ड कॉपी के डेटा में मिल जाती है कि आपको कौन सी हेडिंग रखी है, क्या क्या डेटा को एंटर करना है। तो आपको जो है डेटा को लेकर के या हेडिंग को लेकर के बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। बस जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ उसे आप ध्यान से समझिएगा और जो हेडिंग मैं बना रहा हूँ ना, उसी हेडिंग को प्रेजेंट टाइम में आपको बनाना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो है सीरियल नंबर डालेंगे। सीरियल नंबर डालने के बाद टैब बटन जो होता है उसकी मदद से जो है हम लोग अगले कॉलम में आएंगे और यहाँ पर जो है मैं स्टूडेंट का नाम लिखने वाला हूँ। तो मैं क्योंकि स्टूडेंट्स का डेटा बना रहा हूँ तो मैं स्टूडेंट नेम यहाँ पर टाइप कर देता हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद जो है टैब बटन से अगले वाले कॉलम में आएंगे और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे फादर्स नेम। फिर से हम लोग जो है टैब बटन दबा करके अगले कॉलम में आएंगे और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे डेट ऑफ बर्थ। फिर से टैब बटन दबा करके अगले कॉलम में आएंगे और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे जेंडर। फिर से टैब बटन दबा करके अगले कॉलम में आएंगे और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे मोबाइल नंबर। फिर से जो है टैब बटन दबा करके अगले वाले कॉलम में आएंगे और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे कोर्स। फिर से जो है टैब बटन दबा करके अगले वाले कॉलम में आएंगे और इसके अंदर जो है फीस टाइप करेंगे। कुछ लोग फी ही लिखते हैं, एफ डबल ई, तो आप वो भी लिख सकते हो या फिर पूरा पूरा फीस आपको हेडिंग में लिख देना है। इसके बाद जो है टैब बटन दबा करके अगले वाले कॉलम में आना है और इसके अंदर आपको लिखना है एडमिशन डेट। अब जो है हमारी ये वाली हेडिंग कंप्लीट हो गई है। जो भी हेडिंग हमको बनानी थी वो हमने बना ली है। इसके बाद आपको क्या काम करना है कि अभी देखोगे ये स्टूडेंट नेम छिप रहा है, ये छिप रहा है, ये छिप रहा है, तो जो चीजें छिप रही है ना उनको आपको कॉलम की चौड़ाई को थोड़ा सा बढ़ा लेना है। कॉलम की चौड़ाई बढ़ाने के लिए आप जैसे ही कॉलम के इस वाली लाइन पर लेकर आएंगे तो आपका माउस पॉइंटर कुछ इस, इस तरीके से बन जाएगा। अब आपको माउस का लेफ्ट बटन दबा करके जितनी इसकी चौड़ाई को बढ़ाना है उतना आप इस तरीके से बढ़ा सकते हो। तो मैं इसको भी इस तरीके से यहाँ बढ़ा देता हूँ, ये भी छिप रहा है, मैं इसको भी इधर बढ़ा देता हूँ। मोबाइल नंबर को भी थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और यहाँ पर एडमिशन डेट जो है ये भी थोड़ा सा इस तरीके से बढ़ा लेते हैं। अब जो है हमने जो हेडिंग हमको बनानी थी वो हेडिंग हमने बना दी है। अब ऊपर की साइड में हमको एक मेन हेडिंग देना है। मेन हेडिंग देने के लिए हम सभी कॉलम को यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो है सेल को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद जो है आपको होम टैब के अंदर मर्ज एंड सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, आप ये देख सकते हो, आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये जो सेल है ना वो मर्ज हो जाएगी। अब आपको इसके अंदर डबल क्लिक करना है और इसके अंदर लिखना है आपको स्टूडेंट्स एडमिशन डिटेल्स। लिखने के बाद जो है आपको बाहर क्लिक करना है, फिर से इस सेल पर क्लिक करना है और इसको थोड़ा सा बोल्ड कर देना है और इसकी साइज जो है थोड़ा सा बढ़ा देना है लगभग 16 के करीब। और इसके बाद जो हमने ये हेडिंग बनाई है ना सीरियल नंबर से यहाँ तक, इसको सेलेक्ट करना है और इसको जो है एक पॉइंट तक बढ़ा देना है कुछ 12 तक और इसको भी बोल्ड कर देना है। अभी भी आप देखोगे ये थोड़ा थोड़ा छिप रहा है तो हम अभी भी जो है इसको डबल क्लिक करके भी एडजस्ट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से ऑटोमेटिक जो है एडजस्ट हो जाएगा जिस जितनी इसको जगह चाहिए। अब हमको जो है दोनों को सेलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। आप पहले तो इस वाली सेल में क्लिक करिए, माउस का लेफ्ट बटन दबा करके नीचे तक सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जो है यहाँ पर आना है बॉर्डर में और यहाँ पर जो है ऑल बॉर्डर पे क्लिक कर देना है, बॉर्डर इसके अंदर लग जाएगा। इसके बाद जो है स्टूडेंट एडमिशन डिटेल जो लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है और इसके बैकग्राउंड में कुछ ऐसा कलर भर देना है, आपकी मर्जी है, आप कोई भी कलर भर सकते हो। इसके बाद नीचे वाले को सेलेक्ट करना है और यहाँ से जो है आप कोई दूसरा भी कलर इसके अंदर भर सकते हो, तो मैं ये वाला भर देता हूँ, ठीक है। फिलहाल अभी के टाइम में जो हमारी मेन हेडिंग होती है वो सारी की सारी तैयार हो चुकी है। अब जो है हमको इसके अंदर स्टूडेंट का डेटा भरना है। डेटा भरने के लिए आप मैनुअली भी यहाँ पर क्लिक करके स्टूडेंट का नेम भर सकते हो, फादर्स नेम, उसका डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद जेंडर, मोबाइल नंबर, इसके बाद जो है कोर्स, फीस और एडमिशन डेट। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको मैनुअली डेटा एंट्री करके नहीं दिखाने वाला हूँ, बल्कि हम लोग फॉर्म का इस्तेमाल करके इस डेटा के एंट्री करने वाले हैं। यानी कि Excel के अंदर आपको एक ऐसी सुविधा मिलती है फॉर्म की, उस फॉर्म का इस्तेमाल करके आप जो है कोई भी डेटा एंट्री का काम आसानी से यहाँ पर कर सकते हो। तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे कि यहाँ पर जो है इस पर क्लिक करेंगे ऑफिस बटन पर। ऑफिस बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Excel ऑप्शंस। आप ये देख सकते हो Excel ऑप्शंस है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आपको कस्टमाइज का ऑप्शन मिलेगा, कस्टमाइज पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको क्लिक करना है। देखिए कस्टमाइज पर क्लिक करने के बाद चूज कमांड का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करिए और यहाँ से जो है ऑल कमांड को आपको सेलेक्ट कर लेना है। किसको? ऑल कमांड को सेलेक्ट कर लेना है। अब इसके अंदर देखोगे आप ए से शुरू हुआ है तो हमको एफ में जाना है, हमको फॉर्म ढूंढना है, ठीक है। तो हम इस तरीके से नीचे की साइड तक स्क्रॉल करके एफ तक जाएंगे, जहां पर एफ से लेटर शुरू होंगे वहां पर हमको जो है फॉर्म मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है हमको फॉर्म मिल गया है, आप ये देख सकते हो। हम क्या काम करेंगे, फॉर्म पर क्लिक करेंगे, ये देख सकते हो फॉर्म है। फॉर्म पर क्लिक करने के बाद ऐड पर क्लिक करेंगे। ऐड पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो देखोगे यहाँ पर जो है फॉर्म आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद अब आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करते ही अब आपका काम हो गया है। आप यहाँ पर देखोगे कि पहले जो है सेव और अंडो और रीडो तीन ही बटन थे क्विक एक्सेस टूल बार में। अब जो है यहाँ पर एक फॉर्म का भी बटन आ गया है, आप ये देख सकते हो, ठीक है। अब आपको इसी फॉर्म का इस्तेमाल करके यहाँ पर डेटा एंट्री का काम करना है, जो कि एक्सपर्ट लोग भी इसी तरीके से काम करते हैं। तो हमें क्या काम करना है कि जो मेन हेडिंग है ना, इस मेन हेडिंग को सिलेक्ट कर लेना है। मेन हेडिंग को सिलेक्ट करने के बाद फॉर्म पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए इस तरीके से एक पॉपअप विंडो आएगी, इसके अंदर बस आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ऑटोमेटिक जो आपने हेडिंग बनाई होगी उसके हेडिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप देखोगे हेडिंग बन करके आ जाएगी, चाहे वो सीरियल नंबर की हो, स्टूडेंट नेम की हो, या फिर जो है father name, date of birth, gender, mobile number, course fees और एडमिशन डेट, सारी चीज़ें आप देख सकते हो। जो हमारी मेन हेडिंग थी वो सारी की सारी आ गई है। अच्छा, एक और तरीका है कि अगर आप सीरियल नंबर मैनुअली यहाँ पर भर देते हो, मैं वो भी तरीका आपको बता देता हूँ। देखिए सीरियल नंबर आप इस तरीके से भी भर सकते हो, एक लिखने के बाद दो, और इस तरीके से भी काफ़ी सारे लोग कर देंगे। जैसे कि इस तरीके से आप मान लीजिए इतना करना चाहते हो, तो अब तो हमने सीरियल नंबर भर दिया है। तो सीरियल नंबर मान लीजिए आपको फॉर्म में नहीं लेना है, तो उस कंडीशन में आपको डेटा यहीं से जो है सेलेक्ट करके फॉर्म पर क्लिक करना होगा ओके पर क्लिक करना होगा। तो देखोगे आप कि यहाँ पर सीरियल नंबर नहीं आएगा, ठीक है। फिलहाल मैं आपको जो है पूरा शुरू से बताने वाला हूँ कि सीरियल नंबर को भी आप इसके अंदर कैसे यूज़ कर सकते हो। तो इसके लिए अब हम क्या काम करेंगे, पहले वाला ही काम करेंगे, पूरा हेडिंग को सेलेक्ट करेंगे, फॉर्म पर क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे, फॉर्म बन करके आ जाएगा। सीरियल नंबर हम यहाँ पर वन डालेंगे। इसके बाद जो है हमको अगले वाले इंफॉर्मेशन को भरने के लिए, जैसे स्टूडेंट नेम भरने के लिए टैब जो बटन होता है ना कीबोर्ड में, उसको दबाइए, आप अगले वाले जो है बॉक्स में आ जाओगे। इसके अंदर हम लोग जो है स्टूडेंट का नाम टाइप करेंगे, जो भी स्टूडेंट है पूरा पूरा नाम इसके अंदर आप जो है टाइप कर सकते हो। टाइप करने के बाद फिर से टैब बटन दबाएंगे, अगले बॉक्स में आएंगे और इसके अंदर जो है हम स्टूडेंट के फादर्स का नाम लिखेंगे। इसके बाद जो है हम यहाँ पर स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो इसके अंदर आपको डाल देनी है। इसके बाद जो है दोबारा से टैब बटन को दबाएंगे, यहाँ पर जेंडर डालेंगे हम लोग, फिर से टैब बटन को दबाएंगे, इसके अंदर मोबाइल नंबर डालेंगे, जो भी मोबाइल नंबर है वो इसके अंदर आपको डाल देना है। इसके बाद जो है दोबारा से टैब बटन को दबाना है, इसके अंदर एड्रेस डालना है। इसके बाद दोबारा से टैब बटन को दबाना है, जो ये स्टूडेंट कोर्स कर रहा है उस कोर्स का नाम लिखना है। इसके बाद फिर से टैब बटन दबाना है। अब यहाँ पर जो है इस कोर्स की कितनी फीस है वो आपको इसके अंदर डालनी है। इसके बाद जो है फिर से टैब बटन दबा करके एडमिशन डेट, किस डेट को इस स्टूडेंट का एडमिशन हुआ है वो डेट डालनी है। इतना करने के बाद मैनुअली आप इस तरीके से फॉर्म से जो है इस डेटा को भरने के बाद यहाँ पर जो है आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि नीचे की साइड में जो भी हमने जो है यहाँ पर डिटेल भरी थी वो स्टूडेंट की पहली स्टूडेंट की डिटेल जो है हमारे ये जो डेटा एंट्री हम कर रहे हैं उसके अंदर हमारे डेटा के अंदर जो है फीड हो गई है ऑटोमेटिक, आप देख सकते हो। यहाँ पर आप एक चीज़ देखोगे कि ये जो, जो है एड्रेस है ना वो छिप रहा है, तो दोबारा से हम क्या काम करेंगे, इसको जो है इस तरीके से बड़ा कर देंगे जो छिप रहा है, ठीक है। अब जो है मेरे ख्याल से सारी चीज़ें बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आएगी। तो फिर से हम लोग जो है उसी फॉर्म को लेकर के आएंगे, तो यहाँ पर फॉर्म पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए हमारा जो पहला वाला डेटा था वो उठा लिया है। अब हम क्या काम करेंगे, न्यू पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमें एक नया और भी इसके अंदर डेटा को ऐड करना है। न्यू पर क्लिक करिए, दूसरा यहाँ पर डेटा को फिल करिए, सीरियल नंबर डालेंगे। इसके बाद जो है टैब बटन से आगे आएंगे, इसमें स्टूडेंट का नाम डालेंगे, father's name, date of birth, tab button से आगे आएंगे, जेंडर डालेंगे, मोबाइल नंबर, टैब बटन से आगे आएंगे, यहाँ पर एड्रेस डालेंगे, टैब बटन से आगे आएंगे, कोर्स का नाम डालेंगे, टैब बटन से आगे आएंगे, यहाँ पर कोर्स की फीस डालेंगे, टैब बटन से आगे आएंगे, एडमिशन डेट डालेंगे। सारी डिटेल को भरने के बाद फिर से जो है यहाँ पर न्यू पर क्लिक करेंगे, या फिर जो है अगर आप एंटर पर क्लिक कर दोगे, एंटर बटन, तो ऑटोमेटिक जो है डेटा इसके अंदर आ जाएगा। आप ये देख सकते हो सारा का सारा डेटा जो हमने इसके अंदर भरा था वो यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल होता चला जा रहा है। तो हमें बार बार यहाँ पर जाने की ज़रूरत नहीं है, बस हम इस फॉर्म का इस्तेमाल करके इस डेटा को फिल करेंगे। यहाँ पर हम जो है नया रिकॉर्ड ऐड करते हैं। सीरियल नंबर जो होगा वो थ्री होगा। टैब बटन से आगे आएँगे, यहाँ पर स्टूडेंट का नाम डालेंगे, टैब बटन से आगे आएँगे, फादर्स नेम डालेंगे, टैब बटन से आगे आएँगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, फिर से टैब बटन से आगे आएँगे, जेंडर डालेंगे, फिर से टैब बटन से आगे आने के बाद मोबाइल नंबर डालेंगे, फिर से टैब बटन से आगे आने के बाद यहाँ पर एड्रेस डालेंगे, फिर से टैब बटन से आगे आएँगे, यहाँ पर जो है कोर्स डालेंगे, फिर से टैब बटन से आगे आएँगे, यहाँ पर फीस डालेंगे, फिर से टैब बटन से आगे आएँगे, यहाँ पर एडमिशन डेट डालेंगे, फिर से जो है एंटर की को प्रेस करेंगे तो अगला डेटा देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो रहा है। यहाँ पर दो तीन डेटा और मैं जल्दी जल्दी आपको जो है एंटर करके दिखा देता हूँ। तो देखिए पांचवा रिकॉर्ड भी हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है। हम यहाँ पर एंटर की को प्रेस करेंगे तो पांचवा रिकॉर्ड भी ऐड हो जाएगा। इसी तरीके से आपके पास जितना भी डेटा है आप आराम से उनकी हेडिंग बना करके फॉर्म से ही उनका जो है डेटा एंट्री का काम कर सकते हो और ये सबसे आसान तरीका है, बस आपको इस फॉर्म के अंदर ही डिटेल को डालना होता है। अब मान लीजिए यहाँ पर कोई गलती हो गई है तो आप उसे सही कैसे करोगे, ये भी सवाल बनता है। तो उसको आप फॉर्म से ही सही कर सकते हो, उसको डिलीट भी कर सकते हो। तो सही करने के लिए ये जो फाइंड प्रीवियस है और फाइंड नेक्स्ट है, इनकी मदद आपको लेनी होगी। जैसे मैं फाइंड प्रीवियस पर क्लिक करूँगा तो जो अभी हमने रिकॉर्ड को ऐड किया है वो यहाँ पर दिखाई देगा। आप इसमें जो भी करेक्शन करना चाहो आराम से करेक्शन कर सकते हो। जैसे कि मैं इसकी जो है डेट ऑफ बर्थ जो है 2004 कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर 4 डाल करके न्यू पर क्लिक कर दूँगा तो देखोगे इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है ना, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए 2004 हो गई है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसी तरीके से फाइंड प्रीवियस पर क्लिक करके आप जो है जो भी डिटेल, जिसकी भी डिटेल चेंज करना चाहो, देखिए आप फोर्थ नंबर का स्टूडेंट हमारा आ गया है, फिर से प्रीवियस पर क्लिक करेंगे थ्री नंबर का आ जाएगा। इसके अंदर कोई करेक्शन करना हो आराम से कर सकते हो। फिर से जो है दूसरे नंबर का आ जाएगा और ये पहले नंबर का आ जाएगा। और न्यू पर क्लिक कर दोगे तो आप जो है एक नया रिकॉर्ड ऐड कर सकते हो और डिलीट पर क्लिक कर दोगे तो ये रिकॉर्ड डिलीट भी हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं फाइंड नेक्स्ट पर चल गए, पांचवा रिकॉर्ड को आपको डिलीट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए पांचवा रिकॉर्ड है, इसको अगर हम डिलीट करना चाहते हैं तो बस हम डिलीट पर क्लिक करेंगे। ये हमसे पूछेगा क्या आप परमानेंटली इसे डिलीट करना चाहते हैं, और आप अगर ओके ओके पर क्लिक कर दोगे तो ये हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। और आप इसे कंट्रोल जेड भी करोगे, यानी इसको अंडू भी करोगे फिर भी वो नहीं आएगा, इतना आपको ध्यान देना है। तो हम यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा जो पांचवा रिकॉर्ड था वो डिलीट हो चुका है। तो इससे आप जो है डिलीट भी कर सकते हो और फाइंड प्रीवियस से आप जो है प्रीवियस वाले रिकॉर्ड को देख सकते हो और फाइंड नेक्स्ट से आप जो है नेक्स्ट वाले रिकॉर्ड को देख सकते हो। तो प्रीवियस पर क्लिक करके आप इसमें रिकॉर्ड तो देख ही सकते हो, साथ में मैंने आपको बताया कि आप इसमें करेक्शन भी कर सकते हो, जो भी सुधार करना है आप आराम से कर सकते हो। इस तरीके से आप जो है डेटा एंट्री का काम बड़े ही आसानी से कर ही सकते हो। इसके अलावा पहले तो मैं इस बॉक्स को यहाँ से हटाता हूँ। अब इसके अंदर आपको बॉर्डर वगैरह लगा करके इसको अच्छे तरीके से एडजस्ट करना होता है। जैसे कि हम इसे बॉर्डर यहाँ से दे देते हैं, पूरा सेलेक्ट करेंगे जितना हमको बॉर्डर लगाना है, यहाँ पर क्लिक करके ऑल बॉर्डर पर क्लिक कर देंगे तो ये और भी सुंदर दिखाई देता है। और ये जो फार्म हम यहाँ पर लेकर आए हैं ना, ये हमेशा रहता है, कभी भी आप जो है इसके अंदर फार्म से जो है डेटा एंट्री का काम कर सकते हो। आप यहाँ पर देखोगे ये जो हमने मोबाइल नंबर डालने हैं प्लस ग्यारह करके आ रहा है, यानी ये मोबाइल नंबर दस से ज़्यादा है इसलिए ऐसा आ रहा है। तो हम इसको जब डिजिट को डिलीट करेंगे, बाहर क्लिक करेंगे, फिर ये जो है उतना बड़ा नहीं होगा, यानी प्लस करके नहीं आएगा। तो ये चीज़ को आपको समझ लेना है। फिलहाल जब आप रियल वाला मोबाइल नंबर यहाँ पर डालोगे तो जो प्लस वाली दिक्कत आ रही थी वो दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आएगी। और ये जो फार्म है ना, ये आपको हमेशा यहीं पर मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको बताया। जब भी आपको इसके अंदर डेटा एंट्री का काम ऐड करना हो और भी जोड़ना हो तो बस आप जो है हेडिंग पर क्लिक कर दीजिए कहीं पर भी, और यहाँ पर फार्म पर क्लिक करिए। ये जो फार्म है ऑटोमेटिक खुल करके आ जाएगा और यहाँ पर आप न्यू पर क्लिक करके यहाँ पर न्यू रिकॉर्ड को भी ऐड कर सकते हो। दोस्तों ये जो हम लोग फार्म का इस्तेमाल करके डेटा एंट्री का काम करेंगे ये बहुत ही आसान होता है और लगभग 90 परसेंट लोग जो है इसी फार्म का इस्तेमाल करके डेटा एंट्री का काम करते हैं। और आप भी जो है इसी तरीके से डेटा एंट्री का काम बड़े ही आसानी से कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको वो टिप्स बता देता हूँ जो मैंने वीडियो के शुरू में ही आपको बताई थी कि मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप डेटा एंट्री में एक्सपर्ट बन सकते हो। देखिए पहली बात तो हमने यही जाना कि फार्म से जो है कैसे हम लोग जो है डेटा एंट्री का काम कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि डेटा एंट्री कोई हवा नहीं है, कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। बस आपको अपने दिमाग में ये रखना है कि हमें डेटा मिलेगा, उसको देख देख के एंट्री करनी है। अब देख देख के कौन नहीं एंट्री कर सकता है, सभी लोग कर सकते हैं, लेकिन हमें तो एक्सपर्ट वाली एंट्री करनी है, यानी काफ़ी फास्ट तरीके से और अच्छे तरीके से एंट्री करनी है। तो यहाँ पर आपने एक चीज़ को नोटिस किया होगा कि जब मैंने शुरू में ही आपको बताया था तो मैंने इसको जो है सेंटर करना भी बताया था ताकि ये कुछ अच्छा प्रोफेशनल दिखाई दे। इसके बाद जो है हमने इसको भी बोल्ट वगैरह किया था, इसका जो है साइज अच्छे तरीके से एडजस्ट किया था, इसके अंदर बॉर्डर लगाया था। यानी कुल मिलाकर के मैं आपको बताऊं तो इसकी फॉर्मेटिंग आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए, यानी कि हमें ये पता होना चाहिए कि डेटा की फॉर्मेटिंग किस तरीके से करें कि डेटा काफ़ी सुंदर दिखाई दे। और दूसरी बात कि डेटा एंट्री का काम अगर आपको करना है तो कंप्यूटर की ज़्यादा नॉलेज नहीं है आपको तो भी काम चल जाएगा, लेकिन आपकी स्पीड जो है अच्छी खासी होनी चाहिए, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि डेटा एंट्री करना ही डेटा एंट्री कहलाता है। तो जब आप डेटा की एंट्री करोगे तो टाइपिंग की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और उस समय अगर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होती है तो आप बहुत ही जल्दी से काफ़ी फास्ट तरीके से डेटा एंट्री का काम कर पाओगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि Excel में डेटा एंट्री करने के लिए बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स है, लेकिन केवल आपको दो चीज़ों का ध्यान देना है कि डेटा को अच्छे तरीके से मैनेज करना आपको आना चाहिए कि कौन सा बोल्ट रहेगा, किसका साइज ज़्यादा रहेगा, कौन सा सेंटर में रहेगा तो अच्छा रहेगा, कौन से डेटा को हमें मर्ज करना चाहिए, किस तरीके से हमें डेटा को एडजस्ट करना चाहिए, यानी डेटा की फॉर्मेटिंग आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए। ये दो चीज़ों पे आप ज़रूर काम करिएगा, चाहे आप हिंदी में डेटा एंट्री का काम करना चाहो, चाहे आप इंग्लिश में डेटा एंट्री का काम करना चाहो, आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए। बस ये दो टिप मैं आपको बताना चाहूँगा। एक, फॉर्मेटिंग आप अच्छे तरीके से सीख जाइए, किस तरीके से फॉर्मेटिंग करते हैं, और दूसरी चीज़ जो है टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी खासी होनी चाहिए। और मैंने सबसे आसान तरीका आपको डेटा एंट्री करने का बताया है, वो है फॉर्म, किस तरीके से उसको लाना है, किस तरीके से एंट्री करनी है, वो सारी चीज़ें हमने स्टेप बाय स्टेप सीखी है। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, तभी आप हमारी नई नई वीडियोस देख पाओगे। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।